जय सिया राम दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं onyx biotec limited company के ipo के बारे में। तो ये ipo हमारा 13 से 18 नवंबर के बीच में खुला है और आज इस ipo को अप्लाई करने का लास्ट दिन है। लास्ट डे के दिन हमें इस ipo में क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, उससे रिलेटेड मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हमें इस ipo को अप्लाई करना चाहिए या AVOID करना चाहिए, इसका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है और हमें एक्सपेक्टेड कितना लिस्टिंग गेन ये हमें दे सकता है, वो सारी ही बातें मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। हम सबसे पहले इस ipo के सब्सक्रिप्शन की बात करें तो अभी तक इस ipo में लगभग 10 गुना का सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है, जिसमें रिटेल कैटेगरी में यह लगभग साढ़े सोलह गुना सब्सक्राइब हुआ है। एनआई कैटेगरी में इसमें लगभग सवा आठ गुना यह सब्सक्राइब हो चुका है और क्यूआई कैटेगरी में अभी यह जीरो गुना ही सब्सक्राइब हुआ है। तो मोस्टली जो क्यूआई कैटेगरी में और एनआई कैटेगरी में जो सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है वो लास्ट डे के दिन ही देखने को मिलता है। तो हो सकता है कि आज इन दोनों में भी काफ़ी अच्छा सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाए। तो अगर हम इसका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो वो अभी पंद्रह रुपये के आसपास चल रहा है। इकसठ रुपये का इसका टोटल इशू साइज है, उस पर पंद्रह रुपये का अलग से लिस्टिंग गेन ये आपको जो कि टोटल पच्चीस परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। तो इसकी जो अप्रोक्स लिस्टिंग है आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग वो छिहत्तर रुपये के आसपास हो सकती है। तो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, कंपनी के फंडामेंटल्स भी काफ़ी अच्छे हैं, कंपनी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों ही उससे आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी ipo अप्लाई करने से पहले आप अपना रिस्क एनालिसिस जरूर कीजिए, क्योंकि कुछ दिनों से मार्केट की नेगेटिविटी की वजह से ग्रे मार्केट प्रीमियम पे भी काफ़ी इंपैक्ट पड़ रहा है। की वजह से ही कंपनियां अपने ipo लाने से डर रही हैं। जो कंपनियां ipo लेके आ रही हैं उन्होंने कोई इतना खास रिटर्न बना के नहीं दिया है। तो ये जो पच्चीस परसेंट इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम आज के अकॉर्डिंग चल रहा है वह सिर्फ टेंटेटिव है, कोई पर्टिकुलर नहीं है कि इतना लिस्टिंग गेन आपको मिलेगा। हो सकता है कि जब ये ipo जिस दिन इसकी लिस्टिंग हो तब तक मार्केट में और भी ज़्यादा गिरावट आ जाए, जिसका इंपैक्ट इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम पे भी पड़ सकता है और आपको ये रिटर्न की बजाय क्या पता आपका ये ipo डिस्काउंट पे भी लिस्ट हो सकता है। वो मार्केट की सिचुएशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। वो कोई हंड्रेड परसेंट ये फॉर्मूला नहीं है कि हर एक ipo में आपको लिस्टिंग गेन मिलेगा। तो ये सभी रिस्क एनालिसिस करने के बाद ही अपना कोई डिसीजन लीजिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।